Hey guys, welcome back to my channel. मेरा नाम है Manu Agarwal और इस वीडियो में मैं रिव्यू करने जा रही हूँ बैंकनिफ़्टी और निफ्टी के चार्ट। सो देखेंगे आज किस तरह का प्राइस मूवमेंट हमें देखने को मिला और उसके बेसिस पे कल हम किस तरह का मूवमेंट देख सकते हैं, क्या कल हम तेज़ी देखेंगे या गिरावट देखेंगे और ऐसे कौन से लेवल है जहाँ पर जो गिरावट आज हमने देखी। अगर आज आप देखें तो एक अच्छी तेज़ी, अच्छा गैप अप खुला था, उसके बाद तेज़ी भी काफ़ी अच्छी दिखाई थी, 500-600 पॉइंट की हमने तेज़ी देखी थी, लेकिन फिर ऊपर के लेवल से फिर से बिकवाली आ गई और ऑलमोस्ट जहाँ खुला था वहीं पर क्लोज हुआ है। तो कल के लिए हम यहाँ पे देखेंगे कि कौन से लेवल्स हैं, अगर उस लेवल पे टिकता है तो फिर से तेज़ी आएगी या फिर अगर वो लेवल टूटते हैं तो फिर से बिकवाली भी आ सकती है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। स्क्रीन पे आप देख रहे हैं बैंकनिफ़्टी का डेली चार्ट। तो आज अगर आप देखें, आज की जो कैंडल बनी है, ये जो कैंडल आप देख रहे हैं एक दोजी कैंडल है, आप इसे एक इन्वर्टेड हैमर भी बोल सकते हैं, शूटिंग स्टार भी बोल सकते हैं। शूटिंग स्टार इसे आइडियली हम नहीं बोलेंगे क्योंकि शूटिंग स्टार अगर अच्छी तेज़ी के बाद बनता है तभी यूज़फुल रहता है, लेकिन ये गिरावट के बाद बना है। अगर आप देखिए एक अच्छी गिरावट, उसके बाद एक तेज़ी की कैंडल बनी, उसके बाद ये शूटिंग स्टार यहाँ पे बना है। तो बेसिकली ये जो कैंडल यहाँ पे केवल इतना डिनोट कर रही है कि ऊपर के लेवल पे यहाँ पर सप्लाई प्रेशर देखने को मिल रहा है। साथ में प्राइस एक्शन पिछला रीड कर लेते हैं। तो आप अगर देखें काफ़ी बड़ी मंदी की कैंडल बनी है, अपने इसका हाई और ओपन ऑलमोस्ट सेम था, लो पे क्लोज हुई है, काफ़ी बड़ी रेंज की कैंडल है। तो इस तरह की जो कैंडल्स होती हैं वो भी एक रेसिस्टेंस का काम करती हैं। तो वही रेसिस्टेंस आज हमने आज के सेशन में दिया है। ये लेवल्स आई गेस मैंने यूट्यूब पे नहीं बताए थे, पर ट्रेडिंग व्यू पे मैंने अपडेट किए थे, आप चाहे तो जाके देख सकते हैं। मैं आपको उसका ट्रेडिंग व्यू का लिंक दे दूंगी, आप चाहें तो वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। सो ये देखिए, मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार। सो ये देखिए, ये सपोर्ट और रेसिस्टेंस मैंने यहाँ पे ऑलरेडी मार्क करके रखे हुए थे। ये हमारा सपोर्ट लेवल था 37669 का, ये लेवल यहाँ पे टूटा, आप देख सकते हैं। और सपोर्ट जब भी टूटता है वो आगे जाके अगर प्राइसेस वापस आते हैं तो वो रेसिस्टेंस का काम करता है। तो आप देख सकते हैं ये जो सपोर्ट यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं ये जो सपोर्ट यहाँ पर टूटा था, इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। सो ये जो सपोर्ट यहाँ पे ब्रेक हुआ था बड़ी कैंडल से, प्राइसेस जब इस लेवल के आसपास आए वहाँ से हमने फिर से बिकवाली देखी। तो यही सपोर्ट अब रेसिस्टेंस का काम कर रहा है। तो कल के सेशन में भी हो सकता है ये जो लेवल है रेसिस्टेंस का काम कर सकता है, अगर प्राइजेस फिर से यहाँ तक आने की कोशिश करते हैं या फिर अगर हमें गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है तो वो आगे हम चार्ट्स देख के डिसाइड करेंगे कि किस तरह की ओपनिंग कल हो सकती है। तो आज की जो कैंडल है इंडिसाइसिव कैंडल है, इंडिकेट कर रही है कि ऊपर की तरफ सप्लाई प्रेशर डेफिनेटली है। तो ऊपर की तरफ हमें एक रेसिस्टेंस जोन मिल जाता है जो है 37769 से लेके 37953 का। सो, ये एक इम्पॉर्टेंट रेसिस्टेंस जोन है जो हमारे लिए इस वीक के लिए यूजफुल रह सकता है। अगर इसके ऊपर निकलेगा तभी हम यहाँ पे तेजी देख सकते हैं और वो तेजी कहाँ तक होगी हम आगे डिस्कस करेंगे। फिलहाल अभी नहीं लग रहा कि ये जो प्राइजेस हैं इस लेवल को क्रॉस कर पाएंगे इस वीक में या फिर कल के सेशन में, अगर ऐसा कुछ लगेगा I will update accordingly. तो एक बार आवरली चार्ट देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम अगर आरएसआई भी देखें तो आरएसआई 40 लेवल के नीचे है। स्ट्रक्चर भी हमारा यहाँ पे लोअर लो लोअर हाइस का बन चुका है। ये लेवल सपोर्ट का है क्योंकि यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पे एक कंसोलिडेशन हुआ था, फिर तेजी दिखाई थी, फिर गिरावट हुई, यहाँ से तेजी दिखाई, फिर गिरावट हुई तो लगभग वहीं से तेजी दिखाई। तो ये सपोर्ट एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम डेफिनेटली कर रहा है और हो सकता है बैंक निफ्टी यहाँ पे इस सपोर्ट को होल्ड करता हुआ भी नजर आए हमें इस वीक में। तो ये एक बड़ी रेंज यहाँ पे बन गई है 36471 से लेके 37953 की। ये जो आप रेंज देख रहे हैं करीब करीब 1500 पॉइंट की ये रेंज है जिसके अंदर बैंक निफ्टी इस वीक में ऑस्किलेट कर सकता है, क्योंकि सपोर्ट भी यहाँ पे स्ट्रॉन्ग है और ऊपर रेसिस्टेंस भी स्ट्रॉन्ग है और हमारा जो प्राइस एक्शन है वो वीक है। अगर आप वीकली चार्ट देखेंगे तो वीकली चार्ट पे भी प्राइस एक्शन हमारा वीक है, देख सकते हैं आप। लगातार हमें बड़ी बड़ी कैंडल्स यहाँ पे मंदी की बनती हुई आ रही है। तो सपोर्ट भी स्ट्रांग है, रेसिस्टेंस भी स्ट्रांग है और जब सपोर्ट और रेसिस्टेंस दोनों स्ट्रांग होता है तो उस केस में प्राइजेस जो है एक रेंज के अंदर ट्रेड करने लगते हैं। और अगर आप मंथली चार्ट भी देखेंगे तो मंथली चार्ट पे भी यहाँ पे इस मंथ अगर आप देखें, अभी नवंबर की मंथली क्लोजिंग नहीं आई है, बट अगर आप देखें एक मंदी की कैंडल यहाँ पे बनी है, कोई नया हाई यहाँ पे नहीं बना, एक नया लो ज़रूर बना है। तो एक मंदी की कैंडल है जो कहीं ना कहीं इंडिकेट कर रही है कि करेक्शन आगे भी एक्सटेंड हो सकता है। अब कहाँ तक एक्सटेंड होगा उसके लिए हम डिसाइड करेंगे। अगर ये जो हमारे 36471 के लेवल्स हैं ये टूटेंगे तो हम नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं 34,900 के आसपास करीब यहाँ से आप कह सकते हैं 1500 पॉइंट और नीचे के लेवल्स हैं जो बैंक निफ्टी देख सकता है। तो ये लेवल जब टूटेंगे उसके तभी हम डिसाइड करेंगे। फिलहाल हम देख लेते हैं कल के लिए हमारे लिए क्या लेवल्स यूजफुल रहेंगे।
ठीक है, सो एक बड़ी रेंज आप यहाँ पे देख रहे हैं, इस रेंज के अंदर कारोबार कर सकता है कल के सेशन में। तो हमने आज गैप अप ओपनिंग देखी, तेज़ी देखी, रेसिस्टेंस जोन में आते ही यहाँ से हमने गिरावट भी देखी और आप देख सकते हैं एक मंदी की कैंडल यहाँ पर बनती हुई नजर आई है आखिरी घंटे में। आरएसआई देखें तो 43 के आसपास है। एक इंट्राडे में हमें एक सपोर्ट मिल जाता है 37252 का, तो ये एक लेवल है जो कल के सेशन में सपोर्ट का काम कर सकता है। तो कल अगर फ्लैट ओपनिंग होती है या फिर गैप अप ओपनिंग होती है और ये लेवल सस्टेन करता है तो यहाँ पे चांसेस बनेंगे कि जो बैंक निफ्टी है यहाँ पे फिर से अपने रेसिस्टेंस जोन को, ये जो हमारा रेसिस्टेंस जोन है 37769 से लेके 37953 का, इसको फिर से टेस्ट कर सकता है। लेकिन अगर गैप डाउन ओपनिंग 37250 से नीचे होती है या फिर पहले 15 मिनट में ये लेवल यहाँ पे तोड़ता है तो ये सपोर्ट लेवल्स भी यहाँ पे टेस्ट हो सकते हैं। तो कल के लिए दोनों प्रोबेबिलिटी है, ये डिपेंड करेगा ओपन कैसा होता है और उसके बाद पहले 15 मिनट या फिर पहले एक घंटे में किस तरह का प्राइस एक्शन, किस तरह की कैंडल फॉर्मेशन हमें देखने को मिलती है। ओके, सो ये जो प्राइस एक्शन हमने देखा है कल के सेशन से, एक अच्छा स्ट्रॉन्ग आप अगर देखें एक हैमर जैसी कैंडल बनी है, बड़ी लोअर शेडो है, ये भी एक अच्छी तेज़ी की कैंडल यहाँ पे बनी है। उसके बाद तेज़ी भी हमने अच्छी देखी। तो ये सपोर्ट इसने डेफिनेटली जो प्राइस एक्शन है कल और आज में दिखाया है काफ़ी अच्छा है, लेकिन एक बड़ा प्राइस एक्शन है जो वीक है, लेकिन यहाँ पे चांसेस बन जाते हैं कि कल इस लेवल पे सपोर्ट ले सकता है और फिर से सप्लाई जोन यहाँ पे टेस्ट हो सकता है। लेकिन अगर ये लेवल टूटते हैं कल के सेशन में पहले घंटे में तो फिर हम यहाँ पे सप्लाई प्रेशर एक्सीड होते हुए देख सकते हैं और 36471 के लेवल भी टेस्ट हो सकते हैं। ओके, ये लेवल टूटेगा तभी यहाँ पे आगे तेजी होगी। अगर ये लेवल आता है तब आप यहाँ पे प्राइस एक्शन को नोटिस कीजिए, देखिए कि यहाँ पे फिर से हैमर जैसी कैंडल बनती है या फिर कोई बुलिश कैंडल बनती है, जैसे बुलिश हरामी कैंडल बनती है या फिर बुलिश इनगल्फिंग कैंडल बनती है। तो जब प्राइसेस इस लेवल के आसपास आएंगे वहाँ पे आपको नोटिस करना है कैंडल्स कैसी बनती है। सो, ये था बैंक निफ्टी का रिव्यू। बैंक निफ्टी फिलहाल यहाँ पर मिड पॉइंट पे है, ये ऊपर सप्लाई पॉइंट भी टेस्ट कर सकता है और नीचे डिमांड पॉइंट भी टेस्ट कर सकता है। निफ्टी की बात कर लेते हैं। सो, निफ्टी का सेटअप भी कुछ कुछ सिमिलर है। सो, निफ्टी का एक बार मंथली चार्ट देख लेते हैं। सो, निफ्टी में भी यहाँ पे अगर आप देखें एक मंदी की कैंडल बनती हुई नज़र आ रही है, नया हाई नहीं बना है, एक नया लो यहाँ पे ज़रूर बना है। तो क्लोजिंग पे डिपेंड करेगा कि क्लोजिंग किस तरह की होती है। फिलहाल जो अभी दिख रहा है यहाँ पे मंदी की कैंडल बन रही है, तो करेक्शन यहाँ पे निफ्टी में भी एक्सटेंड हो सकता है। और लास्ट मंथ की अगर अक्टूबर की कैंडल देखें तो शूटिंग स्टार कैंडल है और शूटिंग स्टार कैंडल के लो के नीचे क्लोज होगा तो वो कहीं ना कहीं कंफर्मेशन है कि मंदी और गहरा सकती है।
वीकली चार्ट भी देखें तो इस वीक का ओपन हाई लगभग सेम था, उसके बाद हम गिरावट देख रहे हैं और ऑलमोस्ट अपने लो के आसपास ही ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे भी वीकली चार्ट जो है हमारा वीक हो चुका है। पिछला लो आप जो देख रहे हैं 17629 का, उसके नीचे यहाँ पे निफ्टी आ चुका है और यही लेवल अब रेसिस्टेंस का भी काम कर सकता है इस वीक में। तो सपोर्ट भी यहाँ पे टूट चुके हैं। अगर वीकली क्लोजिंग इसके नीचे आती है तो करेक्शन आप देख सकते हैं काफ़ी गहरा सकता है, क्योंकि वीकली चार्ट पे यहाँ पे सपोर्ट नहीं है। अगर आप देखें यहाँ पे गैप सपोर्ट ज़रूर देख रहे हैं, लेकिन स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो है हमारा करीब पंद्रह छः सौ के आसपास आता है, करीब यहाँ से दो सौ दो हज़ार पॉइंट नीचे है। तो इसीलिए आपको यहाँ पे निफ्टी, बैंकनिफ़्टी मार्केट में थोड़ा सा केयरफुल आगे रहना चाहिए। डेली चार्ट देखें तो निफ्टी में गैप अप ओपनिंग ज़रूर हुई थी, यहाँ पे भी तेज़ी दिखाने की कोशिश हुई, लेकिन अपने लो के आसपास यहाँ भी क्लोज हुआ, तो एक मंदी की कैंडल यहाँ भी बनी हुई है। तो ये आप देख सकते हैं प्राइस एक्शन पिछला देखें तो 22 नवंबर को यहाँ भी एक बड़ी मंदी की कैंडल बनी थी और ये कैंडल एक रेसिस्टेंस का काम भी कर रही है। और पिछला भी अगर आप देखें ये लेवल था जहाँ पे स्टॉक सॉरी निफ्टी अटक रहा था, यहाँ से तेज़ी दिखाई थी, तो ये एक मल्टीपल रेसिस्टेंस भी है। तो अगर इस लेवल के ऊपर निकलेगा तभी फिर आप देख सकते हैं ये अट्ठारह हज़ार तक जा सकता है, लेकिन फिलहाल अभी इस लेवल से ऊपर जाता हुआ नहीं दिख रहा। आरएसआई भी देखें तो आरएसआई भी 40 के नीचे यहाँ पर है, तो वीकनेस हमें चार्ट पे दिख रही है। स्ट्रक्चर भी आप देखें लोअर लो लोअर हाई का हो चुका है। यहाँ पर एक हार्मोनिक पैटर्न भी बनता हुआ नजर आ रहा है जिसे हम कहते हैं अल्टरनेट ABCD पैटर्न। तो देख लेते हैं। सो डेफिनेटली ये जो सपोर्ट है 1720, ये अल्टरनेटिव का एक सपोर्ट है ABCD अल्टरनेट पैटर्न का, तो यहीं से हमने एक बाउंस देखा। नेक्स्ट सपोर्ट जो हमें अल्टरनेट ABCD देती है वो 16925 का देती है। ओके, तो 17630 का ये जो लेवल है अगर इसके नीचे सस्टेन करेगा तो ये 17220 के जो लेवल हैं फिर से टेस्ट कर सकता है और उसके नीचे भी जा सकता है। एक बार आवली चार्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे। सो आवली चार्ट भी आप देखें यहाँ पे निफ्टी जो है कंपैरेटिवली बैंकनिफ़्टी से ज़्यादा वीक दिख रहा है। आवली चार्ट पे भी स्ट्रक्चर हमारा वीक है। यहाँ से इस लेवल से अच्छा हमने प्राइस एक्शन देखा। तो कल के सेशन में अगर आप देखें यहाँ पे इंट्राडे सपोर्ट हमारे पास नहीं है, जो सपोर्ट हमें मिल रहा है वो सत्रह दो सौ बीस का ही मिल रहा है। तो निफ्टी में फ्लैट ओपनिंग होती है तो ये लेवल इमीडिएटली कल के सेशन में टेस्ट हो सकते हैं, लेकिन अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है सत्रह दो सौ बीस के आसपास तो आपको वहाँ पे वेट करना पड़ेगा।
पंद्रह मिनट पहले दीजिए, देखिए कि किस तरह की कैंडल बनती है। अगर यहाँ पे वीक कैंडल बनती है या फिर अगर कोई इस लेवल के नीचे जाके क्लोज होता है पहले घंटे में, तो फिर हम यहाँ पे जो है वीकनेस एक्सटेंड होते हुए देख सकते हैं जो सोलह नौ सौ पचास तक जा सकती है। तो अगेन कैसे ओपन होता है, पहले घंटे में किस तरह का प्राइस एक्शन देखने को मिलता है, चांसेस यहाँ पे ज़्यादा है कि हम गिरावट देख सकते हैं। अगर सत्रह दो सौ बीस के आसपास कुछ बुलिश कैंडल बनती है इस लेवल के आसपास या गैप डाउन पे यहाँ पे सस्टेन करता है, तो ये सत्रह छः सौ तीस के लेवल भी दोबारा टेस्ट कर सकता है, ऐसी प्रोबेबिलिटी भी यहाँ पर है। तो दोनों तरह की है, यहाँ पे ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है। एक रेंज यहाँ पे फिलहाल बनी हुई है सत्रह दो सौ बीस से लेके सत्रह छः सौ तीस की। अगर ये नीचे की रेंज टूटेगा तब यहाँ पे हम सोलह नौ सौ पचास के लेवल देखेंगे। अगर ये सस्टेन करेगा तो फिर से ऊपर जा सकता है। एक बार पंद्रह मिनट के चार्ट देख लेते हैं। सो डेफिनेटली अगर हम आवली चार्ट पे भी बात करें तो ये एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस जो है इसने क्रिएट किया है। तो एक जोन हमें यहाँ पे स्पेसिफिक लेवल्स और मिल जाते हैं आवली चार्ट से, सत्रह पाँच सौ नब्बे से लेके सत्रह छः सौ तीस। सो ये एक सप्लाई जोन है। अगर यहाँ पे फिर से भी कैंडल बनती है, अगर तेज़ी आती भी है या फिर गैप अप ओपनिंग होती है, तो यहाँ पे फिर से हमें सेलिंग देखने को मिल सकती है। तो ओवरऑल बैंक निफ्टी और निफ्टी दोनों ही वीक हैं। अगर तेज़ी आती भी है तो वहाँ पे चांसेस काफ़ी बन जाते हैं कि वो फिर से सेलिंग के लिए यूज़ हो सकती है। सो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर आपकी कोई भी क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आपसे फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, have a happy learning.